डियर स्टूडेंट, आप सभी के AP study commerce and English Guruji channel में स्वागत है। यहाँ पर देखिए क्वेश्चन नंबर बारह, पिछले वीडियो में हमने बताया क्वेश्चन नंबर नौ, दस, ग्यारह किस प्रकार से बनेगा। आज हम देखेंगे क्वेश्चन नंबर बारह को। क्वेश्चन नंबर बारह में देखिए क्या लिखा हुआ है। एक कंपनी ने जिसका लेखा वर्ष का लेखा वर्ष क्या है, कैलेंडर वर्ष के समान, कैलेंडर वर्ष के समान मतलब एक जनवरी से इकतीस दिसंबर तक को हम बोलते हैं कैलेंडर वर्ष, और एक अप्रैल से इकतीस मार्च तक को बोलते हैं हम वित्तीय वर्ष। तो ये जो है कैलेंडर वर्ष के समान है, इसलिए यहाँ पर क्या हो जाएगा, एक अप्रैल उन्नीस सौ अंठानवे को तीस हज़ार रुपये मूल्य के संयंत्रों का क्रय किया। एक अप्रैल को क्रिया किया, कब किया, एक अप्रैल उन्नीस सौ अंठानवे को तीस हज़ार रुपये मूल्य के संयंत्रों का क्रय किया, संयंत्रों का क्रय किया। फिर उसने एक अक्टूबर उन्नीस सौ अंठानवे को बीस हज़ार रुपये रुपये तथा एक जुलाई उन्नीस सौ निन्यानवे को दस हज़ार रुपये के संयंत्रों का क्रय किया। तीन बार क्रय किया है, देख लीजिए, उन्नीस सौ अंठानवे में दो बार, एक बार अप्रैल में, एक बार अक्टूबर में, और फिर जुलाई उन्नीस सौ निन्यानवे में दस हज़ार का। एक अप्रैल उन्नीस सौ अंठानवे को क्रय किए गए संयंत्रों में से एक तिहाई संयंत्र एक जनवरी दो हज़ार को अप्रचलित हो गए, उन्हें तीन हज़ार रुपये में बेच दिया गया। ठीक, कंपनी की पुस्तकों में संयंत्र लेखा यह मानते हुए दर्शाइए कि संयंत्रों पर अवक्षयण की व्यवस्था स्थिर प्रभाग पद्धति के अनुसार 10 प्रतिशत प्रतिवर्ष के हिसाब से की गई है। एक जनवरी 2000 को संयंत्र लेखा पर क्या आधिक्य होगा? तो चलिए इसको हम बनाते हैं, किस प्रकार से बनाएंगे। यहाँ पर देखिए क्वेश्चन नंबर बारह का इस प्रकार से हल बनेगा। देखिए हमने दो मशीन खरीदा है, कब खरीदा है, आ, एक तो अप्रैल में ख़रीदा है और एक ठो कब खरीदा है, अक्टूबर में ख़रीदा उन्नीस सौ अंठानवे में। तो हम यहाँ पर लिख देंगे अप्रैल उन्नीस सौ अंठानवे अप्रैल एक रोकड़ खाता से करके लिखेंगे। फिर उसके बाद यहाँ पे अक्टूबर में ख़रीदे तो रोकड़ खाता से करके जिस जितनी राशि के हम खरीदे उसको लिख दिए बीस हज़ार खरीदे, शुरू में तीस हज़ार के खरीदे, टोटल मिला देंगे कितना हो गया पचास हज़ार। हमने यहाँ पर पचास हज़ार लगा दिया योग। अब इस मशीन में हम देखेंगे कि कितने कितने माह ये मशीन जो है इस वर्ष उन्नीस सौ अंठानवे में चला है, है ना। तो संयंत्र जो है उन्नीस सौ अंठानवे में कितने कितने माह चला है, तो यहाँ पर उन्नीस सौ अंठानवे में एक जो खरीदे वो अप्रैल से स्टार्ट हुआ है, तो अप्रैल, मई, जून, जुलाई, अगस्त, सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर, कुल कितने माह चला है, नौ माह। तो इस पर नौ माह का ह्रास लगाएंगे पहले वाले मशीन पर, और दूसरे वाले मशीन पर जो है देखिए अक्टूबर में खरीदे तो अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर, केवल तीन माह चला है, तो इस पर तीन माह का ह्रास की गणना करेंगे। चलिए हम ह्रास की गणना को भी समझते हैं किस प्रकार से करना है। तो देखिए पहले वाले मशीन पर ह्रास की गणना करेंगे तो संपत्ति का मूल्य गुणित ह्रास की दर बटे सौ, इस प्रकार का फार्मूला अपनाते हैं, जो कि परसेंट में दिया रहता है तो इस प्रकार का फार्मूला लगाते हैं। तो यहाँ पर तीस हज़ार रुपये की संपत्ति, दस हज़ार, दस प्रतिशत की दर है तो दस बटे सौ कर दिए। यहाँ पर देखिए ज़ीरो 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 काट दिए तो टोटल कितना आ गया, तीन हज़ार। तीन हज़ार रुपये जो ह्रास है वो पूरे वर्ष भर का है, पूरे वर्ष भर का ह्रास है, वार्षिक ह्रास है ना। अब इस तीन हज़ार के ह्रास में से हम निकालेंगे वो जो मशीन है वो है नौ माह चला। पहली बार जो मशीन है तीस हज़ार रुपये का जो मशीन है वो नौ माह चला उन्नीस सौ अंठानवे में, तो हम नौ माह का ह्रास निकालेंगे। तो ह्रास जो है साल भर का ह्रास तीन हज़ार है, तो नौ माह का कितना निकलेगा, तो तीन हज़ार गुणित नौ बटे बारह कर देंगे, क्योंकि बारह जो है पूरे साल भर का हो गया, तीन हज़ार पूरे बारह बारह माह का, तो नौ माह का कितना, तो नौ बटे बारह कर दिए। तो यहाँ पर का काट छाट जब करेंगे तो हमारा कितना आ रहा है, बाईस सौ पचास रुपये आ रहा है नौ माह का, ठीक, बाईस सौ पचास रुपये हमारा ह्रास आ रहा है। दूसरा जो मशीन खरीदे थे बीस हज़ार का, उसमें भी हमने निकाला तो दो हज़ार रुपये वार्षिक आ रहा है, मतलब एक वर्ष का दो हज़ार। लेकिन वह जो मशीन है बीस हज़ार रुपये वाला, उसको हमने उस उस साल जो है तीन माह केवल यूज किया है, तो तीन माह यूज किया है तो तीन माह का ह्रास हमको लगाना है, तो दो हज़ार गुणित तीन बटे बारह, तो यहाँ पर हो जाएगा काट छाट किए तो कितना आ गया, पाँच सौ रुपये। तो हमारा जो पहला मशीन था बाईस सौ पचास रुपये लिखेंगे ह्रास, और दूसरे मशीन का पाँच सौ रुपये। फर्स्ट ईयर कब, उन्नीस सौ अंठानवे में, दोनों ह्रास कब लगेगा, उन्नीस सौ अंठानवे वर्ष, मतलब वर्ष तो उन्नीस सौ अंठानवे में ही लगेगा। नेक्स्ट साल जो है इस पर पूरा पूरा ह्रास तीन हज़ार और दो हज़ार लगेगा। क्यों लगेगा, क्योंकि उस साल जो है वह पूरा पूरा जो है चला है। देखिए आगे देखते हैं, यहाँ पर देखिए बाईस सौ पचास हमने लिख दिया और पाँच सौ रुपये लिख दिया, टोटल कितना हो गया, सत्ताईस सौ पचास रुपये हो गया। आप पचास हज़ार में से सत्ताईस सौ पचास को माइनस करेंगे तो यहाँ पर लिख देंगे शेष ले जाएगा करके सैंतालीस हज़ार दो सौ पचास रुपये लिख देंगे, और दोनों पक्ष में पचास पचास हज़ार करके लिख देंगे, ठीक है। अब इसके बाद इसी शेष को हम नेक्स्ट ईयर के जनवरी एक तारीख को लाते हैं, शेष लाया गया करके उन्नीस सौ निन्यानवे में ले आए, शेष लाया करके सैंतालीस हज़ार दो सौ पचास। इस साल भी हमने जुलाई में एक मशीन खरीदा है जिसको हमने लिख दिया रोकड़ खाता सही करके कितना, दस हज़ार रुपये का, ठीक। अब उन्नीस सौ निन्यानवे के दिसंबर लास्ट में हम क्या निकालते हैं, ह्रास निकालते हैं, तो ह्रास खाता को करके लिखेंगे। चूँकि यहाँ पर देखिए पहला जो मशीन था, पहला मशीन दूसरा मशीन इस वर्ष उन्नीस सौ निन्यानवे में पूरा पूरा चल रहा है, यहाँ पर किसी भी मशीन को हम बेच नहीं रहे हैं। तो इस पर जो ह्रास पहले माह नौ माह और तीन माह का लगा था, अब इस साल क्या लगेगा, पूरे साल साल भर का लगेगा, एक एक साल का। तो एक साल का एक एक साल का हमने निकाला था तीन हज़ार और दो हज़ार, है ना, इस पर तीस हज़ार और बीस हज़ार मशीन पर हमने तो यहाँ पर ह्रास जो है तीन हज़ार और दो हज़ार लिख दिया इन दोनों मशीन पर। अब उसके बाद ये जो मशीन है जुलाई में खरीदे हैं रोकड़ खाते से करके दस हज़ार, अब इस पर भी ह्रास निकालेंगे तो जो पूरे साल भर का ह्रास एक हज़ार निकलेगा, क्योंकि तीसरा मशीन का गणना किया तो पूरे साल भर का ह्रास एक हज़ार। अब उसका छः माह का ह्रास निकालेंगे, क्योंकि जुलाई में खरीदे हैं, जुलाई में खरीदे हैं तो छः माह लगेगा, आधा साल चला है मतलब छः माह चला है तो हम छः माह का तो एक हज़ार पूरे बारह महीने का है तो आधा महीने का मतलब छः माह का कितना हो जाएगा, पाँच सौ रुपये हो जाएगा। तो यहाँ पर हमने क्या कर दिया, तीन हज़ार, दो हज़ार और पाँच सौ रुपये, ठीक। तो ये बत्तीस सौ पचास, ये सॉरी तीन हज़ार, पाँच हज़ार पाँच सौ रुपये हो जाएगा। अब यहाँ पे इसको जोड़ दिए तो हो गया संतावन हज़ार दो सौ पचास, संतावन हज़ार दो सौ पचास इधर भी लिख दिए। अब इसमें से पचपन सौ को माइनस कर दिए तो हमारा कितना आ गया, इक्यावन हज़ार सात सौ पचास रुपये आ गया, ठीक। अब इसी शेष को हमने नेक्स्ट ईयर के पहले तारीख को जनवरी एक को हमने शेष लाया गया करके लिख दिया इक्यावन हज़ार सात सौ पचास। और इस वर्ष देखिए प्रश्न में क्या क्या लिखा है उसके हिसाब से हम करेंगे। तो यहाँ पर देखिए क्या लिखा है, एक अप्रैल उन्नीस सौ अंठानवे को क्रय किए गए संयंत्रों में से एक तिहाई संयंत्र एक जनवरी 2000 को अप्रचलित हो गए, जिन्हें उन्हें जो है तीन हज़ार रुपये में बेच दिए गए। कितने में बेच दिए? तीन हज़ार में। कब का मशीन था? एक अप्रैल उन्नीस सौ अंठानवे को क्रय किए गए संयंत्रों में से एक तिहाई, एक तिहाई बोल रहा मतलब एक बटे तीन भाग। तो हमने उन्नीस सौ अंठानवे में तीस हज़ार का ख़रीदा था, इस तीस हज़ार का एक तिहाई मतलब एक बटे तीन कर देंगे तो दस हज़ार का मशीन हो गया, ठीक। वो अप्रचलित हो, दस हज़ार का मशीन जो है अप्रचलित हो गया, जिसे तीन हज़ार रुपये में बेच दिया गया। अब इसकी गणना कैसे करेंगे, देखिए एक अप्रैल उन्नीस सौ अंठानवे में तीस हज़ार का मशीन था, उसका एक तिहाई भाग बोला है, तो एक तिहाई निकालने के लिए हम तीस हज़ार गुणित एक बटे तीन कर देंगे, तीन से तीन कट गया तो दस हज़ार आ गया, दस हज़ार एक कम दस हज़ार, तो यहाँ पर कितना आ गया दस हज़ार। जो मशीन हम बेचे उसका जो मूल्य था एक अप्रैल उन्नीस सौ अंठानवे को कितना का था, दस हज़ार का था। अब इस दस हज़ार पर हम ह्रास की गणना करके इसका पुस्तकीय मूल्य ज्ञात करेंगे और उसके पश्चात हम जो है इससे लाभ हुआ, इस मशीन को बेचने से लाभ हुआ कि हानि हुआ, इसकी गणना करेंगे। तो देखिए एक अप्रैल उन्नीस सौ अंठानवे को मशीन का लागत कितना था, दस हज़ार रुपये, और इस दस हज़ार पर ह्रास लगाएंगे तो ये ह्रास कितने माह का लगेगा, तो नौ माह का। क्यों? क्योंकि पहले जो ये मशीन किसके साथ था, तीस हज़ार वाले में शामिल था। अब हम जो ह्रास की जब गणना करें, इसमें से बीस हज़ार का मशीन अभी भी बचा है, और जबकि दस हज़ार का मशीन जो बेकार हो गया उसको हमने बेच दिया, तो उस पर अलग से ह्रास की हमको गणना करके जो है इसका लाभ या हानि को गणना करना पड़ता है हमको। तो दस हज़ार जो है उस पर सात सौ पचास रुपये ह्रास नौ माह का लगा, क्योंकि दस हज़ार का आप दस परसेंट निकालेंगे तो हो रहा है एक हज़ार हो रहा है, एक हज़ार का नौ बटे आप बारह करके देखिए तो कितना आ जाएगा, सात सौ पचास रुपये आएगा, ठीक। तो ये हमने नौ माह का ह्रास शुरू साल निकाल दिया, क्योंकि हमने नौ माह का ही ह्रास निकाला था सबके लिए रोकड़ खाता से करके। देखिए बाईस सौ पचास से नौ माह का था तीस हज़ार में, इसमें से हमने दस हज़ार रुपये का निकाल दिया अलग से, इसकी गणना हम अलग से कर रहे हैं अभी, जिससे हमको जो है इसका लाभ हुआ या हानि हुआ इसकी पता चल जाएगा। तो दस दस हज़ार में सात सौ पचास माइनस कर दिए तो कितना आ गया, नौ हज़ार दो सौ पचास रुपये आ गया। एक अब के डेट में एक जनवरी उन्नीस सौ निन्यानवे को इसका मूल्य कितना का था, नौ हज़ार दो सौ पचास का। अब इस साल भी ह्रास लगेगा उन्नीस सौ निन्यानवे में, तो उन्नीस सौ निन्यानवे में ह्रास कितना लगेगा, तो एक हज़ार, क्योंकि ये साल भर इस, इस साल कितना चला मशीन, साल भर चला, इसलिए एक हज़ार, क्योंकि दस हज़ार का दस परसेंट कितना होता है, एक हज़ार होता है, तो एक हज़ार पूरा पूरा लगाएंगे यहाँ पे। अब नौ हज़ार दो सौ पचास में से एक हज़ार माइनस कर दिए, कितना हो गया, आठ हज़ार दो सौ पचास। कब का मूल्य है, एक जनवरी दो हज़ार को इस मशीन का मूल्य कितना था, आठ हज़ार दो सौ पचास का था, जिसे हमने कितने में बेच दिया, तीन हज़ार रुपये में बेच दिया, ठीक है। अब तीन हज़ार में बेच दिया तो अंतर की राशि देखिए, आठ हज़ार का मशीन था, तीन हज़ार में बेचे, मतलब नुकसान हुआ हमको, कितना का नुकसान हुआ, पाँच हज़ार दो सौ पचास रुपये का नुकसान हुआ, ठीक है। तो इसे हम हानि करके लिख दिए, पाँच हज़ार दो सौ पचास रुपया हानि करके लिख दिए हैं, ठीक है। तो इस प्रकार से जो है हम आ, उसकी गणना करेंगे। अब हम क्या करेंगे, यहाँ पर लिख देंगे क्या, रोकड़ खाता को करके, कितने में बेचे, तीन हज़ार में बेचे। अब जो हानि हुआ है, जो अंतर की राशि है, उसको हम लिख देंगे लाभ हानि खाता को, लाभ हानि खाता को करके लिख देंगे कितना, पाँच हज़ार दो सौ पचास रुपये, पाँच हज़ार दो सौ पचास रुपये, क्योंकि यहाँ पर हानि की गणना किए हैं, पाँच हज़ार दो सौ पचास रुपये आ रहा है, इसको ही हमने को यहाँ पर लिखना है। फिर दिसंबर इकतीस को ह्रास खाता को, दिसंबर इकतीस को क्या लिखेंगे, ह्रास खाता को लिख देंगे। देखिए यहाँ पर जो मशीन था इक्यावन हज़ार सात सौ पचास में से, मतलब ये जो मशीन था तीस हज़ार, ये सब का शेष नीचे आते जा रहा है। अब इस तीस हज़ार में से दस हज़ार का मशीन बेकार हो गया, जिसको हमने तीन हज़ार में बेच दिया, उसका लाभ या हानि हुआ उसको भी हमने निकाल लिया, ठीक है। अब वो मशीन तो चला गया जनवरी में ही, अब जो मशीन बचा, अब इस तीस हज़ार में से बीस हज़ार का मशीन आगे बचा ही है, तो उस पर हम ह्रास जो है लगाएंगे, तो उस पर ह्रास कितना लगेगा, दो हज़ार लगेगा। क्यों? क्योंकि दो बीस हज़ार का दस परसेंट अगर निकालोगे तो कितना होगा, दो हज़ार होगा। तो इसलिए हम जो है दिसंबर इकतीस को शेष जो बचा है मशीन उस पर दो हज़ार का ह्रास, और एक और मशीन जो खरीदे थे दो हज़ार में, इसका भी ह्रास कितना हो जाएगा, दो हज़ार रुपये हो जाएगा। तो हम यहाँ पर दो हज़ार लिख दिए, और एक हज़ार जो है इस तीसरे वाले मशीन का एक हज़ार ह्रास हो रहा है उसको हमने यहाँ पे लिख दिया। अब इन सबको क्या कर दिए, जोड़ दिए। अब जोड़ने के पश्चात हम क्या करेंगे, शेष ले जाएगा करके लिखेंगे इक्यावन हज़ार सात सौ पचास में इन तीनों को योग करके हम जो घटा देंगे, इसमें से इक्यावन हज़ार सात सौ पचास में इन तीनों को घटाएंगे तो हमारा शेष कितना आ जाएगा, अड़तीस हज़ार पाँच सौ आ जाएगा। शेष ले जाएगा करके लिख देंगे अड़तीस हज़ार पाँच सौ रुपये होगा, ठीक है। तो इस प्रकार से जो है प्रश्न को आपको हल करना है। चलिए अब आगे एक क्वेश्चन और है, आ, कौन सा क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर तेरह। क्वेश्चन नंबर तेरह को देखिए, सिंपल है, देखने में बड़ा लग रहा है लेकिन बहुत सिंपल है। एक संस्था के निम्नलिखित लेन देनों से इकतीस दिसंबर 2000 को समाप्त होने वाले वर्ष का मशीनरी खाता तैयार कीजिए। 2000 जनवरी एक, चालीस हज़ार रुपये में एक पुरानी मशीन खरीदी। चालीस हज़ार में क्या किया, पुरानी मशीन खरीदे। जनवरी एक में ही इसको कार्य योग्य बनाने के लिए दस हज़ार रुपये मरम्मत के व्यय हुए। देखिए कभी भी जब आप मशीन खरीद रहे हैं और उसी समय आप उसको ठीक करवा रहे हैं या जो भी आपको स्थापना व्यय है या मरम्मत व्यय जो भी दे रहे हैं, वो मशीन की लागत में क्या हो जाएगा, शामिल हो जाएगा, ठीक। बाद में अगर आप अचानक से कोई कोई छूट मूट का सामान या थोड़ा मोड़ा खर्च कर रहे हैं, वो मशीन की लागत में शामिल नहीं होगा, ठीक। तो यहाँ पर जो है चालीस हज़ार और दस हज़ार को जोड़ करके हम लिखेंगे पचास हज़ार रुपये, ठीक, क्योंकि ये मशीन की लागत में ही शामिल हो जाएगा। खरीदे हैं उस समय ही मरम्मत करवाए हैं, मतलब ये दोनों मिला करके टोटल कितना का हो गया मशीन, पचास हज़ार का हो गया। जून तीस में बीस हज़ार रुपये की एक और नई मशीन खरीदी, ठीक है। जो सितंबर तीस में दो हज़ार रुपये की मशीनरी की मरम्मत एवं नवीनीकरण पर खर्च किया, इसको हमको नहीं लिखना है क्योंकि ये मरम्मत एवं नवीनीकरण पर खर्च किया है। यहाँ पर भी मरम्मत लिखा है, आप बोलेंगे कि ये वाला को क्यों जोड़ दिए, इसको क्यों नहीं जोड़े। तो देखिए इस मशीन को खरीदे हैं और उसी समय उस पर क्या किए, खर्च किए, मतलब वो मशीन की लागत में शामिल हो जाएगा। जब मशीन को खरीदते हैं उसी समय आप ढुलाई भाड़ा और स्थापना व्यय देते हैं, वो मशीन की लागत में शामिल हो जाता है, ठीक। लेकिन यहाँ पर देखिए तीस सितंबर के आसपास कोई अब मशीन हमने क्रय किया क्या, नहीं किया, केवल जून में किया है। तो जून में मशीन जो खरीदा है, है ना, तो वो मशीन अलग हो गया। अब सितंबर में अगर हम तीस सितंबर को ये कोई मशीन खरीदते और उस पर जो है मशीनरी की मरम्मत या नवीनीकरण खर्च करते तो उसको हम उसमें जोड़ सकते थे। लेकिन यहाँ पर ये वाला जो दो हज़ार रुपये राशि है ये कहीं पर भी जुड़ेगा नहीं, ना ही इसको हमको मशीन खाते में लिखना है। फिर यहाँ पर इकतीस दिसंबर मशीनरी पर दस प्रतिशत वार्षिक दर से ह्रास लगाया जाता है, इसको देख लीजिए। अब हमको क्या करना है, यहाँ पर देखिए उत्तर में दिखा मरम्मत व नवीनीकरण का खर्च आयगत है, अतः इसे मशीनरी की लागत में शामिल नहीं करेंगे। आयगत मतलब ये आयगत व्यय है, पूंजीगत मद नहीं है, इसलिए इसको शामिल नहीं किया गया है। अब प्रश्न का आंसर किस प्रकार से बनेगा देखिए, तो हमने जो मशीन खरीदा था जनवरी एक को दो हज़ार, जनवरी एक रोकड़ खाता से करके पचास हज़ार लिख दिए, क्योंकि चालीस हज़ार मशीन और दस हज़ार मरम्मत नवीनी मतलब इसका था, क्या बोलते हैं इसको, मरम्मत का था ना, उसको हमने लिख दिया यहाँ पे, ठीक। तो चालीस दस पचास हज़ार रुपये हो गया, उसी तारीख को खरीदे थे इसलिए इसको मशीन की लागत में जुड़ गया पचास हज़ार। अब एक और खरीदे जून तीस को, तो हमने लिख दिया रोकड़ खाता से बीस हज़ार रुपये। अब इस पर ह्रास लगाएंगे तो दो हज़ार दिसंबर इकतीस ह्रास खाता को करके लिख देंगे। पचास हज़ार रुपये का मशीन पर दस परसेंट ह्रास लगाएंगे तो पाँच हज़ार हो गया। अब बीस हज़ार रुपये का मशीन है तो दस परसेंट ह्रास लगाएंगे तो दो हज़ार हो रहा है, लेकिन दो हज़ार तो पूरे साल भर का लगेगा, है ना। दो हज़ार देखिए बीस हज़ार का मशीन बीस हज़ार गुणी दस बटे सौ करेंगे तो कितना आ जाएगा, दो हज़ार आएगा। अब दो हज़ार पूरा साल भर का है, हमको इसका छः माह का निकालना है, क्योंकि जून थर्टी को खरीदे मतलब जून के बाद क्या आता है, जुलाई अगस्त सितंबर अक्टूबर नवंबर दिसंबर, मतलब छः माह चला है, तो छः माह मतलब दो हज़ार का आधा कितना हो जाएगा, एक हज़ार, तो इस पर ह्रास कितना लगेगा, एक हज़ार लगेगा, ठीक। तो पाँच एक छः हज़ार हो गया। अब बीस पचास बीस सत्तर, सत्तर हज़ार में छः हज़ार को माइनस किया तो क्या हो गया, शेष ले जाएगा करके चौंसठ हज़ार रुपये होगा, ठीक। अब इसको हम क्या कर देंगे, इसी शेष को हम आगे क्या लिख देंगे, दो हज़ार एक में जनवरी एक में शेष लाया गया चौंसठ हज़ार रुपये करके लिख देंगे, ठीक है। तो इस प्रकार से जो है यह प्रश्न जो है बनेगा, ये विशेष नहीं है, एकदम सिंपल है, है ना, तो आप इसको बना सकते हैं, देख लीजिए। अब इसके बाद हम चलेंगे किसमें, अपलेखित मूल्य पद्धति या घटती शेष पद्धति। इस पद्धति में क्या होता है, तो इस पद्धति में जो है हमको जो है जैसे हमने स्थायी किस्त पद्धति में बनाया हुआ है, लेकिन इसमें हम घटती शेष पद्धति के अंतर्गत हम बनाएंगे। किस प्रकार से बनाएंगे, चलिए क्वेश्चन को हम समझ लेते हैं। देखिए यह इस प्रकार से बनेगा। सबसे पहले हम क्या किए, उन्नीस सौ निन्यानवे में जो मशीन खरीदे हैं बत्तीस हज़ार, मतलब यहाँ पर जो लिखा हुआ था कि एक मशीन हमने तीस हज़ार रुपये में मशीन क्रय की एक जनवरी उन्नीस सौ निन्यानवे को, और उस, उस पर दो हज़ार रुपये खर्च किए, मतलब एक जनवरी की ही खर्च किए, मतलब ये मशीन की लागत में शामिल हो जाएगा। तो ये बत्तीस हज़ार का कुल मशीन कितने का हो गया, बत्तीस हज़ार का हो गया। अब कंपनी पर दस प्रतिशत की दर से ह्रास की गणना कीजिए, तो दस प्रतिशत की दर से ह्रास की गणना करेंगे। घटती शेष पद्धति से ह्रास निकालते हुए तीन वर्ष का मशीन खाता बनाइए। घटती शेष पद्धति में क्या होता है, ह्रास की गणना जो है हम घटे हुए मूल्य पर करते हैं। चलिए इसको हम समझते हैं। तो पहला साल हमने क्या किया, उन्नीस सौ निन्यानवे जनवरी एक को रोकड़ खाता से करके लिख दिया बत्तीस हज़ार। अब दिसंबर इकतीस को हमने ह्रास लिखा दिया, ह्रास खाता को करके बत्तीस सौ रुपये, दस परसेंट कितना होगा, बत्तीस हज़ार का दस परसेंट बत्तीस सौ आएगा। कैसे निकालते हैं, बत्तीस हज़ार गुणी दस बटे सौ कर दीजिए तो यहाँ पर निकल जाएगा, जीरो जीरो कम कर दीजिए तो क्या हो जाएगा, बत्तीस सौ रुपये आ जाएगा, ठीक। इस प्रकार से आप निकाल सकते हैं। और उसके बाद बत्तीस हज़ार में से बत्तीस सौ को माइनस किए तो अट्ठाईस हज़ार आठ सौ आ गया। इसको हमने अगले वर्ष के प्रारंभ में लिख दिया जनवरी एक शेष लाया गया करके लिख दिया अट्ठाईस हज़ार आठ सौ का। अब जो ह्रास की गणना करेंगे वो इस बत्तीस हज़ार पे नहीं होगा, अब इस पर करेंगे हम अट्ठाईस हज़ार आठ सौ का दस परसेंट निकालेंगे तो ह्रास खाता को करके हम लिखेंगे अट्ठाईस सौ अस्सी रुपया, दो हज़ार आठ सौ अस्सी रुपये होगा इसका, इसका दस परसेंट, है ना। फिर शेष ले जाया करेंगे ये अट्ठाईस सौ अस्सी, अट्ठाईस हज़ार आठ सौ में अट्ठाईस सौ अस्सी को माइनस कर देंगे कितना हो जाएगा, पच्चीस हज़ार नौ सौ बीस। इस, इस शेष को हम अगले वर्ष क्या करेंगे, प्रारंभ में लाएंगे शेष लाया करके पच्चीस हज़ार नौ सौ बीस, और इस, इस, इस शेष पर हम ह्रास निकालेंगे दस परसेंट तो दो हज़ार पाँच सौ बयानवे रुपये हमारा क्या होगा, ह्रास निकलेगा, ठीक है, पच्चीस सौ बयानवे। अब फिर क्या करेंगे, पच्चीस हज़ार नौ सौ बीस में दस इसको माइनस कर देंगे पच्चीस सौ बयानवे को, तो शेष ले जाया करके लिख देंगे तेईस हज़ार तीन सौ अट्ठाईस रुपये। चूँकि हमको तीस वर्ष तीन वर्ष का हाँ, मशीन खाता बनाने के लिए बोला है, इसलिए हमने तीन वर्ष का बनाया है। अब ये शेष आ गया, शेष ले जाया करके तेईस हज़ार तीन सौ अट्ठाईस रुपया। इसी को फिर अगले वर्ष के प्रारंभ में हम क्या करते हैं, दो हज़ार दो जनवरी एक तारीख को लिख देंगे शेष, शेष लाया गया करके लिख देते हैं तेईस हज़ार तीन सौ अट्ठाईस रुपये। फिर आगे बोला रहता तो हम फिर उसी प्रकार ह्रास निकालते। तो इस प्रकार से जो है यह प्रश्न जो है पहला नंबर का क्वेश्चन इस प्रकार से बनेगा।
अब जितने भी क्वेश्चन है ह्रास मतलब घटती के इस पद्धति से वो इस इसी प्रकार से बनेंगे जो घटे हुए मूल्य पर है। ये मूल लागत पर नहीं, इस घटे हुए मूल्य पर हर हर वर्ष जो है हमको कैलकुलेशन करके निकालना पड़ेगा, घटे हुए मूल्य पर ह्रास की गणना करनी पड़ेगी, ठीक है। तो आज के वीडियो में बस इतना ही। नेक्स्ट वीडियो में हम जो है घटती शेष पद्धति मतलब अपलेखित मूल्य पद्धति के जो प्रश्न है उनको, उन सभी प्रश्नों को हम एक एक करके बारी बारी से देखते जाएंगे। चैनल पे आप बने रहिए। चैनल को अगर सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो अभी तक सब्सक्राइब कर दीजिए। और आप लोगों से एक रिक्वेस्ट है कि जितने भी कॉमर्स के स्टूडेंट हैं आप जो है उन तक जो है ये वीडियो शेयर कर दीजिए। आप ये मत समझिए कि ये वीडियो को हम किसी दूसरे को ना बताएं, आप ज़रूर इसको शेयर करिए, सबके लिए फ़ायदा हो। इस प्रकार से आपके अंदर भी एक भावना होनी चाहिए, है ना। तो इस वीडियो को अधिक से अधिक मात्रा में शेयर करें, जितने भी कॉमर्स के स्टूडेंट हैं उन तक शेयर अवश्य करें और चैनल पे बने रहिए। वीडियो को देखने के लिए आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद।